अगर आप अपने बालों को उम्र से पहले सफ़ेद होने से बचाना चाहते हैं तो ये हेयर टोनर आपके बालों के लिए बिल्कुल बेस्ट होने वाला है। हंड्रेड परसेंट ये आपके बालों पर वर्क करेगा। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं तबस्सुम, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि अच्छे से होंगे। फ्रेंड्स, आजकल तो आपने देखा ही होगा कि कम उम्र में बच्चों के बाल सफ़ेद होने शुरू हो जाते हैं और अगर आपको ये प्रॉब्लम होने स्टार्ट हुई है तो अभी से इस हेयर टोनर को बनाकर लगाना शुरू कर दें। इससे आपके बाल जो है ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम है ना, वो वहीं पर स्टॉप हो जाएगी और जो हल्के फुल्के से ग्रे हेयर होंगे ना, वो ब्लैक बालों में कन्वर्ट होने शुरू हो जाएंगे। हंड्रेड परसेंट ये आपके बालों पर बहुत अच्छा रिजल्ट देने वाली है। तो सिंपली आपको इसे बनाने के लिए ना यहाँ पर लेना है चुकंदर यानी कि बीट रूट। आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बिल्कुल नहीं लेना है, यहाँ पर आपको थोड़ा सा लेना है। और हाँ फ्रेंड्स, सबसे अच्छी बात यह है ना कि ये जो रेमेडी मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ ना हेयर टोनर की, ये आप स्टोर करके रख भी सकते हैं, आपको बार बार बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इस हेयर टोनर को ना आपको वैसे भी वीक्स में दो से तीन दफ़ा लगाना है, तो आप इसे स्टोर करके अपने रेफ्रिजरेटर में रख सकते हैं, आपको बार बार बनाने की झंझट भी नहीं। बहुत अच्छी रेमेडी है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर चुकंदर ले लिया है थोड़ा सा और इसको आपको कर लेना है कद्दूकस, क्योंकि इसका हम बनाने वाले हैं हेयर टोनर। और इस तरीके से अगर हम कद्दूकस करके यूज करेंगे तो इसकी सारी गुडनेस हमारे हेयर टोनर में अच्छी तरह से रिलीज हो पाएगी। तो सिंपली आपको इस तरह से इसे कद्दूकस कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर इसके जूस को भी निकाल कर यूज़ कर सकते हैं, अपने बालों की जड़ों में लगा सकते हैं। लेकिन इस हेयर टोनर को और भी ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए ना इसमें हम और भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने इस तरीके से इसको बिल्कुल बारीक कद्दूकस कर लिया है। अब आपको यहाँ पर लेना है एक लोहे का बर्तन और इसमें आपको ट्रांसफ़र करना है कद्दूकस किया हुआ चुकंदर यानी कि बीट रूट। इस तरह से डालने के बाद अब आपको इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स ऐड करना है curry leaf. Fresh curry leaf हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है, बालों को काला करने के लिए बहुत ही बेहतरीन ये चीज़ है, नेचुरल चीज़ है। अगर आप अपने बालों को लंबे समय तक काला रखना चाहते हैं तो सुबह में आप करी लीफ खाने की आदत ज़रूर डालें, इससे आपको ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम नहीं होगी। तो यहाँ पर मैंने इसको वॉश करके एक से दो मुट्ठी यहाँ पर करी लीफ डाल दिया है। अब नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स आपको यहाँ पर ऐड करना है एक से दो चम्मच यहाँ पर चाय की पत्ती। तो मैंने दो चम्मच यहाँ पर डाल दिया है और उसके बाद अब आपको यहाँ पर डालना है एक चम्मच कलौंजी और इसके साथ ही यहाँ पर जाने वाला है एक चम्मच मेथी दाना। दोनों चीज़ें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद हैं, सभी इंग्रेडिएंट्स अपने आप में बहुत ज़्यादा पावरफुल हैं। तो अब आपको यहाँ पर डालना है आंवला। अगर आपके पास फ्रेश आंवला है तो एक आंवले को कद्दूकस करके इसमें ज़रूर डालें। तो मैंने यहाँ पर ड्राई यूज़ किया है। और अब आपको यहाँ पर ऐड करना है एक से डेढ़ बड़े गिलास पानी।
तो ये देखिए मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है। अब आपको इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स ऐड करना है कॉफ़ी। तो फ्रेंड्स कॉफ़ी जो होती है ना हमारे बालों में शाइनिंग लाती है, चमक आती है हमारे बालों में और हमारे बाल स्मूथ भी होते हैं। तो आप यहाँ पर ज़रूर कॉफ़ी पाउडर ऐड करें और उसके बाद आपको गैस की फ्लेम ऑन करनी है, उस पर रख देना है पकने के लिए। साथ ही साथ आपको यहाँ पर एक छोटी साइज़ की प्याज लेनी है और प्याज को कट करके इसमें डाल देना है। प्याज हमारी hair growth को बढ़ाती है, तो अगर आपको भी hair growth की प्रॉब्लम है तो आप यहाँ पर प्याज को ज़रूर डालें। डालकर आपको अब अच्छी तरह से आपको कम से कम 10 से 12 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पर आपको इस हेयर टोनर को बढ़िया से बॉयल करना है ताकि इन सारे इंग्रेडिएंट्स की गुडनेस हमारे हेयर टोनर में अच्छी तरह से रिलीज हो पाए। फ्रेंड्स ये पावरफुल हेयर टोनर आपके बालों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेस्ट है।
ये
आपके बालों को उम्र से पहले सफ़ेद होने से बचाएगा। फ्रेंड्स अगर आप इसे वीक्स में एक से दो दफ़ा यूज़ करेंगे ना तो यकीन माने बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा और आपकी hair growth बहुत ही तेज़ी से होनी शुरू हो जाएगी। इससे जो आपके जो हल्के फुल्के से ग्रे हेयर्स होंगे ना वो भी ब्लैक बालों में धीरे धीरे इसे यूज़ करने से, लंबे समय तक यूज़ करने से ना आपके बाल ब्लैक बालों में कन्वर्ट होने शुरू हो जाएंगे। तो फ्रेंड्स यकीन माने ये हेयर टोनर आपके बालों के लिए ना बिल्कुल बेस्ट है। मेरे कहने पर आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसे मैंने पका लिया अच्छे से। अब आपको इस हेयर टोनर को स्टैंड कर लेना है। तो ये देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर इसको छान लिया है। छानने के बाद आपको इस पानी का कलर तो दिख ही रहा होगा कि इन सारे इंग्रेडिएंट्स की गुडनेस ना इस पानी में आ चुकी है। और ये हेयर टोनर हमारे बालों के लिए ना इतना फ़ायदेमंद है ना फ्रेंड्स, मैं इसकी जितनी भी तारीफ़ करूँ ना कम है। तो ये देखिए मैंने इसको अच्छे से पका लिया है। अब आपको इसमें नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स ऐड करना है विटामिन ई का एक कैप्सूल। आप यहाँ पर इतने पानी में ना दो कैप्सूल को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास फ़िलहाल अभी एक ही पड़ा हुआ है तो मैं यहाँ पर एक ही डाल रही हूँ और वो भी आधे पानी में मैं यहाँ पर डालने वाली हूँ। तो चलिए एक कैप्सूल को मैं कट करके इसमें डाल देती हूँ। विटामिन ई का कैप्सूल ना हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। हमें वीक्स में या फिर आप पंद्रह दिन में, मंथ में एक से दो दफ़ा ना हमें विटामिन ई का कैप्सूल किसी भी हेयर टोनर में मिलाकर इस तरीके से ज़रूर यूज़ करना चाहिए ताकि हमारे बालों में जो भी प्रॉब्लम्स हो ना दूर हो पाएँ। बहुत ज़्यादा बेहतरीन है ये बालों के लिए, इससे हमारे hair growth भी बहुत अच्छी होती है। तो देखिए मैंने यहाँ पर इसे मिक्स कर लिया है। अब आपको सिंपली यहाँ पर एक लेना है इस तरीके की स्प्रे बॉटल। अगर आपके पास स्प्रे बॉटल है तो आप इस तरीके से लगा सकते हैं, नहीं तो मैं आपको दूसरा भी तरीका बताऊंगी कि आप इसे किस तरीके से यूज कर सकते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें आपको इस तरह से ट्रांसफ़र कर लेना है और ध्यान रहे कि जब ये हेयर टोनर ना पूरी तरीके से ठंडा हो जाए, नॉर्मल टेम्परेचर पर आ जाए ना, उसके बाद ही आप यूज़ करें, ना कि आप गरम गरम यूज़ करें। गरम गरम यूज़ करने से ना आपके बालों में प्रॉब्लम हो सकती है, हो सकता है कि हेयर फॉल बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें। तो ये देखें, इस तरीके से आप ले लें और इसको ना आप स्प्रे करते हुए बालों की जड़ों में अच्छी तरह से लगाएं। और ये देखें, इस तरीके से ना आपको स्प्रे करना है बालों की जड़ों में, इससे ना ईजिली लग जाता है। तो आप इस तरीके से बालों की जड़ों में लगाएं नहाने से एक घंटे पहले। अगर आप इस तरीके से लगा सकते हैं तो ठीक है, अगर नहीं है आपके पास स्प्रे बॉटल तो आप यहाँ पर ना कॉटन की ना एक छोटी सी आप बॉल बना लीजिए इस तरीके से, और इससे आप इसमें हल्का सा डिप करें और इससे ना आप अपने बालों की जड़ों में अच्छे से लगाएं। बालों के बालों को आप साइड करते जाएं और बालों की जड़ों में ना इस तरीके से आप हल्का हल्का टैप करके लगाएं। तो फ्रेंड्स, ये है दोनों तरीका, जो भी आपको बेस्ट लगे आप दोनों तरीके से लगा सकते हैं, जैसे भी आपको अच्छा लगता है। तो फ्रेंड्स, आप सब कमेंट करके साथ ही साथ ये भी बता दें कि हमारी वीडियोस को कहां-कहां से देख रहे हैं, ताकि हमें भी पता चले कि हमारी वीडियोस कहां-कहां पर देखी जा रही हैं। और रेमेडी अच्छी लगी हो तो फ्रेंड्स फैमिली में शेयर कीजिएगा। आज के लिए बस इतना ही। अल्लाह हाफिज़।